Welcome back clean news. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप यूपी के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। आज का लाइक एम 3000 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। नए साल से यूपी में घर बैठे बनवा सकेंगे लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस, शुरू होगी नई व्यवस्था। uttar pradesh में जल्द ही लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने की प्रक्रिया बेहद आसान होने वाली है। सब कुछ योजनाबद्ध चला तो नए साल से यूपी में लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए आरटीओ के चक्कर काटने से मुक्ति मिल जाएगी। नई व्यवस्था के तहत लोग घर बैठे ही लर्निंग लाइसेंस बनवा सकेंगे। बताया जा रहा है कि बाराबंकी में ट्रायल पूरा होने पर राजधानी लखनऊ समेत सभी जिलों में लर्निंग लाइसेंस बनाने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। e-Shram कार्ड वाले ढाई करोड़ से अधिक वर्कर्स को मिलेगा पाँच सौ रुपए महीना। फौरन कराएं रजिस्ट्रेशन वरना लाभ से रह जाएंगे वंचित। अगर आप असंगठित क्षेत्र के श्रमिक हैं, आपके पास e-Shram कार्ड है, uttar pradesh के रहने वाले हैं तो आपके लिए खुशखबरी है। uttar pradesh के मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ ने असंगठित क्षेत्र के करीब ढाई करोड़ मजदूरों और करीब साठ लाख पंजीकृत मजदूरों को दिसंबर माह से मार्च तक पाँच सौ प्रतिमाह देने की घोषणा की है। बता दें कि e-Shram पोर्टल पर अब तक यूपी के दो करोड़ छप्पन लाख नौ हजार एक सौ चौरासी श्रमिकों ने अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया है और अब उन्हें मार्च तक हर महीने पाँच सौ रुपए मिलेंगे। मेरठ में हापुड़ अड्डा चौराहे से कनेक्ट होगा दिल्ली एक्सप्रेसवे, सवा साल में तैयार होगा, पैंतालीस करोड़ रुपए होंगे खर्च। अब हापुड़ अड्डा चौराहे से दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे कनेक्ट होगा। हापुड़ अड्डा चौराहे से दिल्ली तक का फर्राटेदार सफर होगा। इसके लिए हापुड़ अड्डा चौराहे से बिजली बम्बा चौराहा तक की सड़क भी छह लेन होगी। केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी 23 दिसंबर को इस कार्य का भी शुभारंभ करेंगे। दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे को शहर के और नजदीक लाने के लिए केंद्र सरकार ने हापुड़ अड्डा चौराहा से बिजली बम्बा चौराहा तक की सड़क को छह लेन करने का प्रोजेक्ट मंजूर कर लिया है। दिल्ली मेट्रो से जल्द जुड़ेगा गाजियाबाद रेलवे स्टेशन, आसान होगा रेल यात्रियों का सफर। राजधानी दिल्ली से सटे uttar pradesh के गाजियाबाद और नोएडा में रहने वाले लोगों के लिए अच्छी खबर है। सब कुछ ठीक रहा तो आने वाले दिनों में गाजियाबाद रेलवे स्टेशन से दिल्ली मेट्रो के जरिए लोग पूर्वी दिल्ली और नोएडा आ जा सकेंगे। इस योजना के तहत दिल्ली मेट्रो को गाजियाबाद रेलवे स्टेशन से जोड़ने के लिए दिल्ली मेट्रो रेल निगम जल्द ही प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार करेगा। जानकारी के मुताबिक गाजियाबाद बस अड्डे से यात्रा करने वाले करीब बीस हजार यात्री भी मेट्रो से सीधे रेलवे स्टेशन तक जा सकेंगे। नए साल में सौ दिन से ज्यादा बंद रहेगा स्कूल, गर्मियों की छुट्टियां अलग से। 2021 बीतने को है और 2022 के स्वागत की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। uttar pradesh में अगले वर्ष यानी 2022 की छुट्टियों का कैलेंडर जारी कर दिया गया। 2022 में 24 सार्वजनिक और 29 निर्बंधित अवकाश जारी किए गए हैं, यानी कुल मिलाकर तिरपन दिन स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे। वहीं अगर इनमें रविवार की छुट्टियां जोड़ लें तो 2022 में कुल बावन रविवार पड़ रहे हैं। दोनों को मिला दें तो करीब 105 दिन हो रहे हैं, मगर चार छुट्टियां रविवार को भी पड़ रही हैं, इसलिए 101 दिन स्कूल बंद रहेंगे।
अब गरीबों का आयुष्मान कार्ड बनना हुआ आसान, कोटे की दुकान पर ही बनेगा कार्ड। अब अंत्योदय कार्ड धारकों का आयुष्मान कार्ड बेहद आसानी से बनेगा, इसके लिए उन्हें कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जी हां, दरअसल अब अंत्योदय कार्ड धारक घर के पास के कोटे की दुकानों से ही अपना आयुष्मान कार्ड बनवा सकते हैं। इन आयुष्मान कार्ड को बनवाने के लिए वीएलई यानी विलेज लेवल एंटरप्रेन्योर को अधिकृत किया गया है। आपको बता दें कि वीएलई तीन से चार अलग अलग गांवों को देखता है। यूपी के निवेशकों को लुभाने गुजरात ग्लोबल समिट 10 से 12 जनवरी तक पीएम मोदी करेंगे उद्घाटन। यूपी के निवेशकों को लुभाने के लिए गुजरात में ग्लोबल समिट आयोजित किया जा रहा है। ये समिट गुजरात में 10 से 12 जनवरी 2022 तक गांधीनगर में आयोजित होगा, जिसका उद्घाटन 10 जनवरी को प्रधानमंत्री करेंगे। इसके पहले यूपी के उद्योग विकास मंत्री सतीश महाना के साथ गुजरात ग्लोबल समिट के सदस्यों ने गुरुवार को रोड शो निकालकर निवेशकों को गुजरात में पूंजी निवेश करने के लिए आकर्षित किया। यूपी के शहर में पहली बार 11 मंजिल की बिल्डिंग बनाएगा विकास प्राधिकरण, मिलेंगे 440 फ्लैट। देवरिया बाईपास पर चिड़ियाघर के पास गोरखपुर विकास प्राधिकरण ग्रीनवुड अपार्टमेंट नाम से मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनाएगा। अगले 20 दिसंबर से शुरू होने वाले पंजीकरण को लेकर प्राधिकरण ने पूरी तैयारी कर ली है। जीडीए द्वारा पहली बार 11 मंजिला बिल्डिंग बनाई जाएगी, जिसमें कुल 440 फ्लैट बनेंगे। योजना में टू बीएचके का फ्लैट छियासठ लाख तो फोर बीएचके का फ्लैट एक दशमलव पैंतीस करोड़ में मिलेगा। सबसे अलग होगा गंगा एक्सप्रेसवे, बनेगा यूपी का सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे। गंगा एक्सप्रेसवे यूपी का अब तक का सबसे बड़ा पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे होगा। ये प्रयागराज से मेरठ होते हुए कई राज्यों को एक सूत्र में पिरोने का काम करेगा। इसका लाभ एनसीआर, हरियाणा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ समेत कई अन्य राज्यों के लोगों को भी मिलने वाला है। पूर्वी यूपी से लेकर पश्चिमी यूपी के बारह जिलों से गुजरने वाले इस एक्सप्रेसवे के किनारे औद्योगिक गलियारे से लेकर कई अन्य आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा दिया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज 18 दिसंबर को शाहजहांपुर जिले में गंगा एक्सप्रेसवे परियोजना का शिलान्यास करेंगे। लखनऊ में अमित शाह बोले, केशव मौर्य के नेतृत्व में 2017 में बनी सरकार। केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भारतीय जनता पार्टी और निषाद पार्टी की संयुक्त रैली में शामिल हुए। अमित शाह और सीएम योगी के मंच पर पहुंचते ही जमकर नारेबाजी हुई। शाह और योगी ने लखनऊ के रमाबाई अंबेडकर मैदान में आयोजित सरकार बनाओ अधिकार पाओ रैली में उमड़ी भीड़ का अभिनंदन किया। मंच से अमित शाह ने केशव मौर्य का परिचय कराते हुए कहा कि इन्हीं के नेतृत्व में 2017 में प्रदेश में भाजपा की सरकार बनी थी। akhilesh yadav का ऐलान, नहीं छोड़ेंगे अमेठी और रायबरेली सीट्स, कांग्रेस के बारे में कही ये बातें। भारतीय जनता पार्टी सरकार पर उत्तर प्रदेश की जनता को दिक्कत, किल्लत और जिल्लत का सामना करने के लिए विवश करने का आरोप लगाते हुए समाजवादी पार्टी अध्यक्ष akhilesh yadav ने कहा कि उनकी पार्टी अपने सहयोगी दलों के साथ अमेठी और रायबरेली समेत प्रदेश की सभी 403 विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी और पूर्ण बहुमत की सरकार का गठन करेगी।
यूपी चुनाव 2022 में भी bjp सरकार, सपा देगी टक्कर दमदार। एबीपीसी वोटर के ताजा सर्वे में लोगों ने दिए विचार। यूपी विधानसभा चुनाव में महज कुछ ही महीने बाकी हैं। ऐसे में भाजपा, सपा, कांग्रेस और बसपा अपनी रणनीति को लेकर सक्रिय नजर आ रही हैं। वहीं एबीपीसी वोटर के ताजा सर्वे से पता चला है कि 2022 के विधानसभा चुनाव में भाजपा सरकार की फिर से वापसी हो सकती है। बता दें कि सर्वे के मुताबिक समाजवादी पार्टी भाजपा को कड़ी टक्कर दे सकती है। 16 दिसंबर के आंकड़ों के मुताबिक सर्वे में सैंतालीस फीसदी लोगों का मानना है कि आने वाले चुनाव में भाजपा की सरकार बनेगी। वहीं इकतीस फीसदी सपा सरकार की बात कर रहे हैं। यूपी पुलिस परीक्षा भर्ती बोर्ड यूपीपी बीपीपी ने छह प्रश्न किए रद्द, चार प्रश्नों के विकल्प बदले। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड ने यूपी पुलिस मोटर परिवहन शाखा में हेड कांस्टेबल के बत्तीस रिक्त पदों पर भर्ती को लेकर आयोजित हुई विभागीय परीक्षा को लेकर एक अहम नोटिस जारी किया। यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड ने आंसर की पर प्राप्त आपत्तियों पर विचार करने के बाद छह प्रश्न रद्द कर दिए हैं और चार प्रश्नों के विकल्प बदल दिए। गौरतलब है कि यूपी पुलिस बोर्ड ने इकतीस अक्टूबर को हेड कांस्टेबल के पदों पर चयन के लिए विभागीय परीक्षा आयोजित की थी। पहाड़ों पर बर्फबारी ने बढ़ाई सर्दी, यूपी के तीन जिले सबसे ठंडे। पहाड़ों पर बर्फबारी से मैदानों में चल रही ठंडी हवाओं से दिन रात के तापमान फिसल गए। तीन दशमलव दो डिग्री सेल्सियस के साथ मुजफ्फरनगर प्रदेश में सर्वाधिक ठंडा रहा। पांच डिग्री सेल्सियस के साथ मेरठ और बिजनौर में यूपी में दूसरे सर्वाधिक ठंडे शहर रहे। मेरठ में दिन का तापमान सामान्य से तीन और रात का पारा दो डिग्री सेल्सियस नीचे चला गया। आज से मैदानों में ठंड का शिकंजा और कसने जा रहा है। अगले तीन से चार दिन तक मैदानों में शीतलहर कपाती रहेगी। इससे कड़ाके की सर्दी का आगाज हो जाएगा। नेता प्रतिपक्ष राम गोविंद चौधरी ने bjp पर साधा निशाना, बोले बंगाल में खेला हुआ अब यूपी में खदेड़ा होगा। यूपी विधानसभा सत्र के आखिरी दिन अनुपूरक बजट पर चर्चा के दौरान नेता प्रतिपक्ष रामगोविंद चौधरी ने सरकार मुख्य बजट का चौसठ दशमलव छिहत्तर फीसदी खर्च नहीं कर पाई, फिर भी दूसरा अनुपूरक ले आई। भाजपा सरकार पूंजीवादियों की पिछलग्गू है। पश्चिम बंगाल में तो खेला हुआ था, यूपी में इस बार सरकार का खदेड़ा होगा। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री कोरोना को लेकर दूसरे देशों से तुलना कर रहे हैं, लेकिन इलाज के अभाव में यूपी वाले कितने मर गए उन्हें इसकी चिंता नहीं है। शेल्टर होम में रहने वालों की जांच होगी, बच्चों को बचाने की शुरू हुई कवायद। कोरोना से जंग को लेकर एक बार फिर से स्वास्थ्य महकमा तैयारी कर रहा है। कोरोना के नए वेरिएंट omicron ने विभाग के अधिकारियों की पेशानी पर बल ला दिया। कोरोना की तीसरी लहर का खतरा मंडरा रहा है। इसको देखते हुए कई मोर्चों पर एक साथ तैयारी शुरू की है। विभाग ने जांच का दायरा बढ़ा दिया है। अब रोजाना पचपन सौ कोविड जांच कराने की कोशिश विभाग कर रहा है। इसके लिए रेलवे स्टेशन, बस स्टेशन व एयरपोर्ट पर कोविड जांच बूथ सक्रिय कर दिए गए हैं।
mayawati ने तय किए प्रत्याशी। यूपी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर mayawati की बहुजन समाज पार्टी ने तैयारियां तेज कर दी हैं। जातीय समीकरणों को साधते हुए पार्टी अब प्रत्याशियों को चुनावी दंगल में उतारने को जुट गई। सरधना विधानसभा से संजीव धामा के नाम की घोषणा पार्टी ने बीते दिनों कर दी थी। सुरक्षित विधानसभा सीट हस्तिनापुर से संजीव जाटव का नाम फाइनल माना जा रहा है। शुक्रवार को मवाना में होने वाली रैली में पश्चिमी उत्तर प्रभारी इसकी घोषणा कर सकते हैं। लड़कियों की शादी की उम्र इक्कीस करने पर खाप नेताओं का ऐतराज, कहा महिलाओं के खिलाफ बढ़ेंगे अपराध। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की घोषणा के अनुरूप केंद्र सरकार ने लड़कियों के लिए शादी की वैध न्यूनतम उम्र 18 साल से बढ़ाकर 21 साल करने का फैसला किया। दूल्हा दुल्हन की न्यूनतम उम्र में समानता लाने के लिए तैयार प्रस्ताव को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी। इस बीच खास पंचायत के कुछ नेताओं ने सरकार के इस कदम का विरोध किया। उनका दावा है कि इससे समाज पर बुरा असर पड़ेगा और महिलाओं के खिलाफ अपराधों में बढ़ोतरी होगी। निजीकरण के विरोध में दूसरे दिन भी हड़ताल पर रहे बैंकर्स, पूर्वांचल में 300 करोड़ का कारोबार प्रभावित। निजीकरण के विरोध में बैंकर्स की हड़ताल लगातार दूसरे दिन भी जारी रही। इसके चलते सरकारी बैंक की सारी शाखाएं, ऑफिस, क्लियरिंग सेंटर, एटीएम आदि पूर्ण रूप से बंद रहे। दो दिनों की बैंकर्स स्ट्राइक के चलते बनारस सहित पूरे पूर्वांचल में करीब 300 करोड़ का कारोबार प्रभावित हुआ। बैंक कर्मचारियों ने चेताया कि उनके हितों का ध्यान नहीं दिया गया और इस निजीकरण को अविलंब नहीं रोका गया तो यह हड़ताल और विरोध प्रदर्शन और भी तेज होगा। लखनऊ विकास प्राधिकरण ने तैयार की भविष्य की रूपरेखा, ट्रांस गोमती में बनेगा नया अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों का गढ़ बन रही uttar pradesh की राजधानी लखनऊ में दूसरा नया इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया जा सकता है। ये नया हवाई अड्डा राजधानी के ट्रांस गोमती क्षेत्र में बनाया जा सकता है। आगामी 30 से 50 वर्षों में शहर की जरूरत को देखते हुए ट्रांस गोमती क्षेत्र में नया हवाई अड्डा बनाया जाएगा। करीब पौने पांच किलोमीटर लंबे रनवे वाले इस हवाई अड्डे के लिए करीब 6000 एकड़ जमीन चिन्हित की जा रही है। omicron से सिर्फ एंटीबॉडी नहीं करती बचाव, बल्कि ये चीजें भी रखती हैं मायने। omicron के बढ़ते खतरे ने पूरी दुनिया में दहशत फैला दी। दुनिया भर में omicron वेरिएंट के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। कोरोना के इस नए वेरिएंट के खिलाफ डब्ल्यू एच ओ ने चेतावनी दी है। ये वेरिएंट बहुत तेजी से फैलता है और वैक्सीन के असर को कम कर सकता है। इसके बाद चिंताएं और बढ़ गईं। कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में मानव इम्यून सिस्टम का एक प्रमुख घटक सुर्खियों में रहा है, जो है एंटीबॉडी। एक जनवरी से डेबिट क्रेडिट कार्ड से जुड़े नियमों में हो रहे बड़े बदलाव, बदल जाएगा पेमेंट का तरीका। साल 2021 का आखिरी महीना चल रहा है। कुछ दिन बाद नया साल यानी 2022 आ जाएगा। इस साल यानी 2021 में लोगों को कई बदलाव देखने को मिलेंगे। आने वाले नए साल में भी कई सारे बदलाव होने वाले हैं, जिनका सीधा असर हमारी रोजमर्रा की जिंदगी पर पड़ने वाला है। 1 जनवरी 2022 यानी नए साल की शुरुआत के साथ ही डेबिट और क्रेडिट कार्ड से पेमेंट नियमों में बड़ा बदलाव होने जा रहा है। 1 जनवरी से आरबीआई का एक नया नियम लागू हो रहा है।
सात फीसदी बढ़ गया इन कर्मचारियों का डीए, सैलरी में होगी बम्पर बढ़ोतरी। केंद्र सरकार ने छठा वेतनमान पा रहे कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में भी सात फीसदी की बढ़ोतरी का ऐलान किया। ये वे कर्मचारी हैं जो केंद्रीय सार्वजनिक उद्यम यानी सीपीएसईएस में काम कर रहे हैं और इनकी पे सेंट्रल डियरनेस अलाउंस के हिसाब से बनती है। वहीं पांचवें वेतन आयोग पाने वाले कर्मचारियों के लिए डीए में बारह परसेंट की बढ़ोतरी की गई है। लखनऊ केजीएमयू में हड़ताल, ओपीडी ठप, हजारों मरीजों की बढ़ी दिक्कतें। पीजीआई के समान वेतन भत्ते न मिलने पर लखनऊ केजीएमयू के कर्मचारियों का गुस्सा भड़क उठा है। नाराज कर्मचारियों ने शुक्रवार को ओपीडी सेवा ठप कर दी थी। इसका खामियाजा मरीजों को भुगतना पड़ा। केजीएमयू के ओपीडी में रोजाना तीन हजार से अधिक मरीज आ रहे हैं। पैंतालीस सौ बेड हैं, ज्यादातर बेड भरे हैं। ट्रॉमा सेंटर में डेढ़ सौ से अधिक मरीज भर्ती किए जा रहे हैं। शुक्रवार को नर्सिंग, पैरामेडिकल और टेक्नीशियन समेत दूसरे कर्मचारियों ने पूरी तरह से कामकाज ठप कर दिया। अब ग्राम सचिवालय में ऑनलाइन बन सकेंगे आय, निवास और जाति प्रमाण पत्र। ग्राम सचिवालय में शासन की सभी योजनाओं की जानकारी और बैंकिंग सुविधाओं का लाभ मिलेगा। साथ ही ग्रामीण अब अपने गांव में ही भूमि से जुड़े कागजात के साथ आय, जाति और निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन हासिल कर सकेंगे। इसके लिए उन्हें अभी तक ब्लॉक, तहसील और जिला मुख्यालय का चक्कर लगाना पड़ता था। इन कागजातों को समय से हासिल करने में ग्रामीणों का पैसा और समय भी जाया होता था। ग्रामीणों की अधिकांश जरूरतों का समाधान होने से समय, पैसा और ब्लॉक व तहसीलों के चक्कर काटने से काफी हद तक निजात मिलेगी। हम रोज ऐसे ही न्यूज लाते रहेंगे। यदि आपने अभी तक Clean News UP को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि लेटेस्ट अपडेट मिस ना हो।